तो यार अभी जस्ट अभी इलेक्रिशन निकला है यहां से लाइट वगएरा सही करके गया है तो बिसिकले हुआ क्या था जो वायर जले थे यहां पर वो यहां से लेकर उपर तक पूरी छट के अंदर वहां जल चुकी थी और यह काट के निकाली है तो भाई इसकी कंडिशन देखो आप कंडिशन किस तरीके की है सारी जल चुकी है इसके उपर वाली जो प्लास्टिंग की कवरिंग है वो जल चुकी है और इसके साथ ही साथ इसके गरम होने से बाकी सारी वायर के है पिगल के गुच्छा बन गई थी तो उनको सभी को यहां से निकाला फिर दुबा प्रक्ट भी आया पड़े है उनका भी वीडियो गरा शूट करने वाला है इधर ग्रीन स्क्रीन लगा आप देख सकते हैं तो यहां पे शूटिंग भी करना है पहले कमरे में लाइट नहीं था तो उसके कारण सारा काम पेंडिंग पड़ा था तो अभी जस्ट करेंगे सार अब फिलहाल इस रूम में सारी लाइटें अन हो चुकी है जैसे पहले था वैसे हो चुका है और इसी के साथ जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि अपना एक और हत्यार आने वाला है तो वो आ चुका है वीडियो में के लिए और यह है शोटगन माइक तो फटा- खाता हूँ एक बार यह वाला मैक्रोफोन है जो कि काफी सारे यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं अभी जैसे यह मेरे बिल्कुल फेस के पास है तो इस तरीका को कुछ आवाज सुनने को मिल रहा है और जब थोड़ा डिस्टेंस पे रहता है तो अभी जो आपको आवाज है तो इसमें दिक्कत सिरफ इतनी है कि थोड़ा सा एको रहता है रूम में जो एको है वो है और शॉर्ट गन माइक में वह चीज नहीं रहने वाली तो यह कुछ इस तरीके का इसका पेकेजिंग है इसको करते हैं ऑपन तो अंदर से हमें कुछ यह वाला बॉक्स देखने को मिलेगा और यह बोया का भी वाई एम एम वन माइक्रोफोन है शॉर्ट गन माइक फटा फट से इसको निकल के देखता हूं कैसा है इसका फर्स्ट लूप तो भाई अंदर क्या कुछ है इसके थोड़ा बहुत यह पेपर वर्क जो अक्सर किसी प्रोड़क्ट के साथ आता ह और मैं इसे रेड नहीं करता और यह रहा अपना माइक्रोफोन तो क्वाल्टी काफी अच्छा है इस पे डेड़केट लगा हुआ है अभी और अंदर से माइक्रोफोन हमें जो शॉर्ट गन माइक है वो कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा और देख सकते हैं आप इस प माउंट इसको माउंट करने के लिए यहां पे इस तरीके से लगेगा शॉक अब्जोर्वर की तरह काम करेगा और साथ ही में कुछ यहां पे हमारे पास केबल्स हैं यह कैमरा या DSLR के लिए है और स्मार्ट फोन के लिए यह दूसरी केबल है जो कि आप मोबाइल फोन के अं अपने ट्राइपोड पे और देखते हैं कैसा रहते हैं तो यार यह रहा हमारा प्रॉपर सेट अप इसका वीडियो भी मैंने बनाया है और टेक चनल पे दोनों का मैं कम्प्लीट रिव्यू वीडियो और अन्बोक्सिंग वहां पे अपलोड कर दूँ अगर आप डीटेल म सा फिक्स करना पड़ेगा हमें अहां तो ठीक है तो यह लूख हमें देखने को मिलेगा तो यह जो कॉल्ड शू माउंट है वाइदा में यह मैंने खुद डिजाइन किया इसके साथ में नहीं आता और इसके अंदर इसको माउंट करने के लिए सिंपल इसको यहां पे इंसर साउंड रहता है ना रूम का या किसी भी जिस का तो उससे यह कैंसल करता है उसके लिए काफी बढ़िया है और सबसे जरूरी बात सराउंडिंग की साउंड यह नहीं कैप्चर करेगा जितने भी आवाज इसके सामने रहेगी वही यह कैप्चर करता है तो सबसे बढ़िया और अभी आप इसके बाद अभी जो आवाज सुन रहे हैं तो अभी मैं जैसे चुटकी बजाओं गां तो यह वाले मैक से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगी बया भी वाई एम वन से तो फटा फट से करते हैं इसका ओडियो चेक्ट गाइज अभी जो आवाज आप सुन रह जिस पर जाके देखता हूं कि कैसा इसका आवाज रहता है और इसी के साथ सबसे ज्यादा एको जो होता है वह बाथ रूम में होता है तो वोश्रूम में जाके चेक करते है कि कैसा इसका साउंड रहता है तो फिलहाल मैं हूं वोश्रूम में और इतना ज्यादा एको है यहा डिफरेंस आप देख सकते हैं कि कितना है दोरों के बीच में एंड इसके अलावा अगर डिटेल्ड इसका वीडियो रिव्यू देखना चाहते हैं तो उसका आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूँ वह जाके आप देख सकते हैं एक चनल पर मैं अपलोड कर दूँगा और कमेंट शेशन में जरूर बताइगा कि आपको अभी जो आडियो क्वाल्टी मिल रहा है वो कैसा लग रहा है पहले से बहतरीन है या फिर उसी के मुकाबलिका है तो जरूर बताइगा मेरे को दोनों ही मार्केट जा रहा था मैं और तभी बाइक को निकाला बाहर और एक चीज़ नोटिस की यह जो रॉयल इंफिल्ड में जो कमने फिटेड गार्ड आता है लाग गार्ड यह इससे महंगा तो कोई आता नहीं है सबसे सॉलेड वाला यही तो प्राइजिंग रखा उन्होंने पें तीसो से लेके अड़ तीसो रुपे तक की रेंज के अंदर यह आता है और इसमें कॉमन इशु यह आ रहा है कि यहां पर यह जो क्रेक देख रहे हैं यह जोईंट पर यह वाला यह देखिए इसमें कहीं भी कोई भी नीचे नहीं गिरीयह वाइक और यहां पर यह पर यह देख सकती है कि यह जो क्रेक यहां पर आ रहा है यह अपने आप आ रहा है उला जयी और ऐसा मेरे साथ ही नहीं हो रहा, इससे पहले मेरी कजन की बाइक में से हम यही प्रॉब्लम आई, तीन से चार महीने यूज करने के बाद, तो मैंने सोचा कोई मैनिफेक्टरिंग डिफेक्ट होगा, तो उसका हमने रिप्लेस्मेंट करवाया, और अपनी बाइक को हो चुक क्वाल्टी है, इसके बाद क्या किया, मैंने यूट्यूब पे जाके चेक किया, कि यह मेरी ही प्रॉब्लम है, या इसके अलावा कोई और भी इस चीज को फेस कर रहा है, तो भाईसाब वहाँ पे जाके मैंने देखा, कि लगभग लगभग 15-20 वीडियो पड़े है, अल्र कि दो दिन यूज किया, और तिसरे दिन फूस हो गया, तो देखना बनता है यार इस चीज को, क्योंकि हमने पे किया, यार यही अगर लेगड में नॉर्मल मार्केट से लेता, तो बारा तेरा सुकी करीब आता हो, इसके लिए मैंने डबल से भी, अगर आप इसके 6500 भी ले पड़ा है अपना उसमें प्रोटीन सप्लिमेंट्स है कुछ, तो वो उठा के लेके आने है, और यह वाली प्रॉबलम अगर मेरे इलावा किसी और वीवर ने भी फेस कियो, तो प्लीज मेक शोर नीचे कमेंट सेशन में ज़रूर बताना, इसके खिलाफ अपन आवाज उठ और इस पर लिखा हुआ है यार कुछ दिखाता हूं आपको इस पर वर्निंग दी गई है कि खौलने से पहले से पढ़े है और इसमें लिखा गया है कि कुछ भी अगर इशू होता है तो उसका क्लेम तभी होगा जब आप इसका अन्बॉक्सिंग का वीडियो शूट करें त प्रोडक्स काफी फेक रहते हैं तो उनलाइन जितने फ्रोड होते हैं उतने शायद ही कहीं पर होते होंगे तो पैकेजिंग एक बार दिखा देता हूं आपको पूरी तरीके से सील्ड है चारो तरफ से न्योट्रवे की सील लगी हुई है इस पर और यह है इसका इन्वाइ और इसके अलावा बुक्स है खाली भाई ये क्या है इसक्षेशregald Really तो करणे के दिख्थे हैं स्क्रैच पहले तो यहां पे अपने को இ को यहां अपने कोर्ड मिला है और इसको करना क्या है हमें इस वैबसाइट पर विजिट करके स्को यहां पर एंटर करना शाय ताकि आपको problem share की यार वो ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए अगर आप किसी रोल इंफिल्ड के executive को जानते हैं तो उसके साथ जरूर share कीजिए ताकि in future जो मेरे साथ हो रहा है या किसी और के साथ हो रहा है वो in future किसी और के साथ ना हो तो आपसे मलकात हो कि next interesting से vlog के साथ तब तक के लिए बाबाए